Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल नया नाश्ता की रेसिपी फ्रेंड, जो आप बच्चे के लंच बॉक्स में दे सकते हैं या ऑफिस टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बहुत टेस्टी बन करके तैयार होता है फ्रेंड। तो उसके लिए मैं यहाँ पर ले ली हूँ चावल का आटा। तो तीन कप हमारा घर का चावल का आटा है और एक कप ये आधा घंटा के लिए मैं चना दाल को भिगो कर छोड़ दी थी। तो एक कप चना का दाल है। इसमें हमें दो इंग्रेडिएंट चाहिए फ्रेंड। तो इसे हमें बॉयल करना है तो थोड़ा सा पानी के साथ मैं इसमें डाल दी हूँ, यानी कि बिल्कुल दो से चार चम्मच के जितना है पानी है फ्रेंड। इसके अंदर ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और स्वाद के अनुसार यहाँ पर हमने नमक डाल दी हूँ और थोड़ा सा एक चुटकी जितना हल्दी पाउडर डाल दी हूँ। इसे हमें मिक्स करके एक विसिल लगा लेनी है। तो यहाँ पर मैं एक विसिल लगा ले रही हूँ। तो तब तक हम यहाँ पर तैयारी कर लेते हैं, जब तक कि एक विसिल आ रहा है तब तक। तो यहाँ पर मैं आटा की तैयारी कर लेती हूँ। तो ये जो मैं तीन कप चावल का आटा ले ली हूँ। आपको अगर रेडीमेड चावल का आटा लेना है तो उससे उतना अच्छा नहीं बनता है फ्रेंड। आप कोशिश करिए घर पे बनाएं। और उसके लिए हम यहाँ पर तीन कप पानी ले ली हूँ, जिससे मैं बॉयल कर ली हूँ। तो सेम क्वान्टिटी में ली हूँ, जितना चावल का आटा है उतना ही मैं पानी भी ली हूँ। तो पहले पानी को आपको अच्छी तरह से बॉयल कर लेनी है, बिल्कुल अच्छी तरह से बॉयल कर लेनी है फ्रेंड, नहीं तो वो अच्छा नहीं फिर रिजल्ट निकलेगा। और थोड़ा सा मैं आटा बचा ली हूँ, क्योंकि पतनौल के लिए मैं थोड़ा सा एक दो चम्मच के लिए मैं बचाई हूँ। और इसके हमें इसको तेज़ आंच पर हमें क्या करना है कि इसको मिक्स कर लेना है। आप थोड़ा अगर ज़्यादा आपको हीट लग रहा है तो थोड़ा कम कर सकते हैं, लेकिन इस टाइम पे आपको गैस को बंद नहीं करना है। गैस चालू में ही आपको इस तरह से आपको आटा को बांधने के साथ गूंद लेना है। तो यहाँ पर मैं गैस चालू में ही इस तरह से आटा गूंद, पूरी अच्छी तरह से, यानी कि आटा को पकाना होता है हमें पानी के अंदर, बॉयल पानी के अंदर। तभी हम फ्लेम को थोड़ा कम कर लिए हैं, ज़्यादा हाई था तो थोड़ा हीट लग रही थी हाथों में। उसके बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल ली हूँ। थोड़ा सा मैं नॉर्मल वाटर डाल करके इसको मैं गूंद लेती हूँ। जिस तरह से आप रोटी वाला आटा गूंदते हैं ना, गेहूं का आटा जो होता है, उसी तरह से अच्छी तरह से इसको आपको मसल मसल कर गूंद लेना है। थोड़ा ज़्यादा गर्म लग रहा था इसको साइड में रखती हूँ। और यहाँ पर देखिए हमारा चना दाल जो बॉयल की थी वो अच्छी तरह से बॉयल हो गया और ठंडा हो गया। मैं निकाल ली हूँ एक प्लेट में। और इसमें बस थोड़ा सा कुछ मसाला डालूंगी, तो ज़्यादा कुछ नहीं डालना है, बस थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, जितना आप तीखा खाते हैं उस हिसाब से डाल दें। आप चाहें थोड़ा सा अजवाइन भी डाल देख सकते हैं। इस तरह से मैश हो जाएगा, तो इसका मतलब है तैयार। एक विसिल में बहुत जल्दी पक जाता है क्योंकि फुलाया हुआ होता है ना। थोड़ा सा मैं यहाँ पर हींग डाल दे रही हूँ क्योंकि डाइजेशन के लिए सही होता है। हींग मैं ज़रूर इस्तेमाल करती हूँ अपने खाने में फ्रेंड, इसलिए मैं डाली हूँ। और चना डाले तो, तो डालना ज़रूरी ही होता है हींग। और यहाँ पर थोड़ा ये हल्का नॉर्मल हो गया आटा, तो इसको अच्छी तरह से हम और मसल मसल करके गूंद करके एकदम चिकना कर लिए हैं। और उसके बाद आपको एक कटोरी बनाने के लिए यहाँ पर मैं नींबू ले ली हूँ। आप चाहे तो अगर हाथ से आपको बनाने आता है तो आप हाथ से बना सकते हैं फ्रेंड, मैं हाथ से भी बनाती हूँ, लेकिन अगर आपको नहीं आता है तो मैं आपके लिए आसान तरीका बता रही हूँ। एक लेमन ले लें इस तरह से आप, या तो आपका लेमन जूस का जूसर जो आता है उससे भी हो जाता है, कटोरी बहुत आसानी से बन जाती है। इस तरह से कटोरी बना लेना है सारा और बना करके तैयार कर लेना है फ्रेंड। उसके बाद इसके अंदर हम ये चना दाल जो ठंडा हो गया है उसको हमें डाल देना है आराम से। बहुत टेस्टी बन करके तैयार होता है फ्रेंड। एक बार आप जब बनाइएगा ना तो आपको बार बार बनाने का मन करेगा और बिल्कुल ही नया डिश भी रहेगा आपको फ्रेंड।
बिल्कुल इसके सामने इडली उडली सब फेल है, जितना ही टेस्टी लगता है। और ये तो गरम खा लो, ठंडा खा लो, किसी भी तरह से खा लो, बहुत टेस्टी लगता है। मैं तो इसे अगर रात में बनाती हूँ तो सुबह तक भी खाती हूँ, बहुत टेस्टी लगता है। इसके साथ खासियत इस चीज़ है कि आप इसके लिए ना तो चटनी बनाना पड़ेगा ना ही सॉस। वैसे तो आप चटनी बना सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे भी खाती हूँ। यहाँ पर देखिए मैं सारा बना ली हूँ और एक मैं पतीला में यहाँ पर पानी बॉईल करने के लिए एक गिलास रख दी हूँ और उसको ऊपर से मैं एक जाली वाला बर्तन बैठा दी हूँ जिसमें थोड़ा सा मैं घी लगा ली हूँ ताकि ये चिपके नहीं। तो एक मैं इस तरह से बनाई हूँ, शेप दी हूँ लंबा शेप, और बाकी इडली का शेप मैं बनाई हूँ फ्रेंड। इतना टेस्टी बन करके तैयार हुआ था ना, एक बार आप बनाइएगा तो यकीन नहीं होगा कि इतना टेस्टी आप बनाए हैं। आप इसे लंच बॉक्स में दे सकते हैं, बच्चों को बहुत आसानी से खाते हैं। और एक बात और मैं बता रही हूँ फ्रेंड, आपको दाल के जगह, चना दाल के जगह आप चाहें तो आलू का मसाला भी बना सकते हैं, वो भी फिलिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर दस मिनट के लिए हमें हाई हीट पे पका ली हूँ, फुल फ्लेम पे। दस मिनट के बाद आपको एकदम से तैयार हो जाता है, आपको चेक उक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा और ना ही तो आपको उलट पलट करने की ज़रूरत पड़ेगा। तो दस मिनट के बाद मैं यहाँ पर एक बैच बनाकर तैयार कर ली हूँ और पानी सूख गया था तो यहाँ पर दोबारा मैं एक कप फिर से पानी डाल दी उसी पतीला में और दूसरी बैच के भी मैं इसी तरह से बना करके तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं दूसरी बैच के भी डाल देती हूँ इसी तरह से जो बचा हुआ है वो, तो उसको भी हम बना लेते हैं, फिर आपको मैं दिखाती हूँ आगे। तो यहाँ पर देखिए सारा हमारा बन करके तैयार हो गया है फ्रेंड। एक मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ, तो थोड़ा नॉर्मल अगर ठंडा हो जाए तभी आप कट करें, ज़्यादा गर्म में खाएगा तो मुँह जलने का डर होता है। तो यहाँ पर देखिए मैं एक कट करके दिखा रही हूँ, अभी काफ़ी गर्म है, बहुत ही गर्म है और बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड। आप बनाइएगा तो बनाते बनाते आधा आपका ख़त्म हो जाएगा। घर में बच्चे बड़े सब बहुत ही मन से खाते हैं और रात में बनाइएगा तो सुबह तक भी ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में, ठंडा भी बहुत अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसको बॉयल के बाद डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे इसी तरह से बॉयल ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसके साथ हरी वाली चटनी बना सकते हैं, धनिया पुदीना की चटनी बना लें, काफ़ी टेस्टी बन करके तैयार हुआ था। हम लोग खाते रहते हैं इस तरह से बनाकर फ्रेंड, तो हम लोग को पता है काफ़ी टेस्टी लगता है। आपको एक बार और मैं याद दिला देती हूँ कि आप चने दाल के जगह आलू भी इस तरह से अंदर फीलिंग कर सकते हैं। और वीडियो कैसा लगा फ्रेंड आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक्स ज़रूर करिएगा, लाइक बहुत कमाती है फ्रेंड। तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो और पहली बार आए हैं, चैनल पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक्स ज़रूर करिएगा आप लोग फ्रेंड। तो यहाँ पर देखिए इसी तरह से मैं कट कर लेती हूँ। मैं सुबह बनाई थी तो बच्चों को लंच बॉक्स में देने के लिए इस तरह से मैं कट करी थी, तो इस तरह से सारा मैं कट कर लेती हूँ और आप खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। बहुत टेस्टी बन करके तैयार हुआ था फ्रेंड। तो इसी तरह से आप बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।